Hello everyone, welcome to Umang tutorial. दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे आद्य ऐतिहासिक काल और वैदिक काल। यह श्रृंखला का दूसरा वीडियो लेक्चर है। प्रीवियस सेशन में हम लोगों ने छत्तीसगढ़ प्राचीन इतिहास का प्रागैतिहासिक काल का विस्तार से अध्ययन किया। अगर आपने वह नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं। आज के इस सेशन में हम जानेंगे आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल के अंतर्गत प्राचीन इतिहास में वैदिक काल के बारे में बेसिकली समझने का प्रयास करेंगे। तो आज हम लोग क्या समझेंगे, आद्य ऐतिहासिक काल क्या होता है, ऐतिहासिक काल में प्राचीन इतिहास प्रारंभ करेंगे जिसमें से वैदिक काल। ठीक है, तो चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आद्य ऐतिहासिक काल होता क्या है। देखिए, जो आद्य ऐतिहासिक काल है, हम लोग याद होगा आपको इतिहास का विभाजन किए थे लिपि के आधार पर। ठीक है, ऐसा काल जिसमें लिपि का विकास नहीं हुआ था, कोई लिपि नहीं थी, वो काल कहलाया प्राग ऐतिहासिक काल। इस काल में लिपि का अभाव था। ठीक है, आद्य ऐतिहासिक काल वो काल होगा जिसमें लिपि तो होगी लेकिन उसे पढ़ा नहीं जा सकता। ठीक है, बात है ऐतिहासिक काल की, तो ऐतिहासिक काल में लिपि भी होगी और उसे पढ़ा भी जा सकता है। इसलिए यहाँ से सिस्टमेटिक हमको क्या मिलेगा, जो इतिहास की मैं आपको परिभाषा बताया था, अगर आपको याद होगा तो हमारे अतीत में जो भी महत्वपूर्ण घटनाएं होती हैं उनका एक क्रमबद्ध अध्ययन को ही हम लोग क्या बोलते हैं, इतिहास बोलते हैं। ठीक है, तो क्रमबद्ध अध्ययन हमको ऐतिहासिक काल से प्राप्त होगा। क्लियर है? चलिए आद्य ऐतिहासिक काल को समझते हैं। जो आद्य ऐतिहासिक काल है, याद रखिएगा, इसके इसका अगर हम लोग सन देखें तो इसका काल निर्धारण होता है 2300 से लेके 1750 ईसा पूर्व। 2300 बीसी से कितना, 1750 बीसी, ये बीसी है ईसा पूर्व। प्रीवियस सेशन में हम लोग एडी बीसी ये सब चीज समझ चुके हैं। ठीक है, जो आद्य ऐतिहासिक काल है इसको अलग अलग नामों से जाना जाता है। आद्य ऐतिहासिक काल को ही याद रखिएगा Sindhu Ghati Sabhayta कहा जाता है। इसके अलावा इसका सबसे पहले नगर का पता चला हड़प्पा में, तो इसको हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। ठीक है, सिंधु नदी के आसपास की ये सभ्यता थी, इसलिए Sindhu Ghati Sabhayta बोलते हैं, याद रखिएगा। पहला स्थल था हड़प्पा जहां उत्खनन किया गया और इस सभ्यता का पता चला, इसलिए इस सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। इसके अलावा इस सभ्यता के लोग जो है वो आपके ताम तांबे और कांसे का प्रयोग करते थे। ठीक है, ताम्र और कांस्य का, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, ताम्र कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है, क्योंकि इस समय तांबे और कांसे का यूज होता था। इसके अलावा याद रखिएगा आपका अगर देखें हम लोग जो प्रागैतिहासिक काल है वहां कबीले में रहते थे लोग। ठीक है, किसमें रहते थे, कबीले में। लेकिन ये ऐसी सभ्यता होगी जिसमें लोग नगरों में निवास करेंगे। यहाँ के जो साक्ष्य प्राप्त हुए हैं वो नगरों के साक्ष्य, जैसे हड़प्पा है, मोहनजोदाड़ो है, लोथल है, चहुदड़ो है, बहुत सारे स्थल हैं जहां से हमको ये पता चलता है कि ये क्या थे, नगर थे। तो ये जो सभ्यता थी वो कैसी सभ्यता थी, नगरीय सभ्यता। याद रखिएगा जो ऐतिहासिक काल है, आद्य ऐतिहासिक काल, इसको प्रथम नगरीय सभ्यता भी कहा जाता है, Sindhu Ghati Sabhayta को। फिर उसके बाद मौर्य काल आएगा जिसको द्वितीय नगरी का नगरी नगरीय सभ्यता कहा जाता है। ठीक है, ये चीज क्लियर है, ठीक है। तो इसके नाम क्या क्या है अगर पूछा जाए तो आद्य ऐतिहासिक काल को सिंधु घाटी सभ्यता कहा जाता है, हड़प्पा सभ्यता कहा जाता है, ताम्र कांस्य युगीन सभ्यता और प्रथम नगरीय सभ्यता कहा जाता है। क्लियर है। अगर इसकी लिपि की हम लोग बात करें तो याद रखिएगा इस समय जो यूज होते थे ये जितने भी आपके मुहरे हैं इन सब मुहर में आपको चिन्ह अंकित होंगे, ठीक है। और हर एक चिन्ह का क्या होता था, एक मीनिंग होता था, ठीक है। तो इसकी जो लिपि होगी वो क्या होगी, भाव चित्रात्मक। इस प्रकार की लिपियां प्राप्त हुई हैं कहाँ से, आपके सिंधु घाटी सभ्यता से या हड़प्पा सभ्यता से या ताम्र कांस्य युगीन सभ्यता या जिसको कहते हैं प्रथम नगरीय सभ्यता। इनकी लिपि आज तक पढ़ी नहीं जा सकी है, याद रखिएगा। लेकिन ये जो लिपि है वो किस किस प्रकार की लिपि है, भाव चित्रात्मक लिपि है। क्लियर है। अगर हम लोग बात करें सिंधु सभ्यता का जो विस्तार है वो कहाँ था, तो देखिए आपका जो सिंधु घाटी सभ्यता है ये आपके सिंधु नदी के आसपास फैला हुआ था, इसलिए इसको सिंधु घाटी सभ्यता कहा जाता है। देख इसका जो विस्तार है वो त्रिभुजीय आकार में मिलता है। किस प्रकार से, त्रिभुजीय, ठीक है। मेंस में ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है, इसके दो नंबर में आता है कि सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार को समझाइए। तो याद रखिएगा एक जगह आप देख पा रहे होंगे मांडा, ये जो मांडा है ये जम्मू कश्मीर में है, ठीक है, जम्मू कश्मीर में। क्लियर है। तो यहाँ मान के चलते हैं यहाँ का, का क्या चीज है, तो मांडा है, उत्तर में मांडा, ठीक है। यहाँ अगर देखें पश्चिम में तो यहाँ पे है सुतका गेंडोर, क्या है, सुतका गेंडोर। सुतका गेंडोर याद रखिएगा बलूचिस्तान में है। यहाँ देखें तो ये है आपका सुतका गेंडोर, ये मांडा हो गया, ठीक है। नीचे जाते हैं, नीचे में महाराष्ट्र में है दैमाबाद, महाराष्ट्र में क्या है, दैमाबाद। तो इसकी दक्षिणी सीमा क्या हो गई, यहाँ पे दैमाबाद हो गई, ठीक है। ये महाराष्ट्र में आता है दैमाबाद, वर्तमान महाराष्ट्र में। और अगर पूर्वी सीमा देखें तो पूर्वी सीमा यहाँ मिलता है आलमगीरपुर, ठीक है। यहाँ पे कहीं है आपका क्या, आलमगीरपुर। इस प्रकार से जो आपका सिंधु घाटी सभ्यता है उसका विस्तार कैसा था, तो त्रिभुजीय था, त्रिकोणीय था, ठीक है, त्रिभुज के आकार का था। इसका क्षेत्रफल अगर देखा जाए तो बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर, मोटा मोटी लमसम लेते हैं तो तेरह लाख वर्ग किलोमीटर, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ठीक है। इसका विस्तार कहां से कहां तक था, तो उत्तर में मांडा से लेके दक्षिण में दैमाबाद, पूर्व में आलमगीरपुर से लेके पश्चिम में सुतका गेंडोर तक एक त्रिभुजी आकृति में तेरह लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ था। हिंदी में भी लिख दे रहा हूं, तेरह लाख वर्ग किलोमीटर, ठीक है। यहां तक क्या था आपका फैला हुआ था, कौन सा, सिंधु घाटी सभ्यता। ये चीज क्लियर है। अगर इसको थोड़ा मैप में हम लोग देखें कुछ इस प्रकार का था, ठीक है। यहाँ इसमें भी आप देखेंगे तो ये मांडा है, यहाँ आलमगीर, मांडा से आलमगीरपुर, ये दैमाबाद, ये आपका सुतका गेंडोर और मांडा। इस प्रकार का ये आपका जो ये एरिया था ये क्या था, सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्र। यहीं पे सिंधु और उसकी जो सहायक नदियां हैं वो बहती थी और उनकी सहायक नदियों की घाटियों में क्या निवास करते थे, सिंधु घाटी या हड़प्पा सभ्यता के लोग निवास करते थे।
विस्तार को अगर हम लोग समझें तो यह उत्तर में मांडा यानी कि जम्मू कश्मीर से, दक्षिण में दैमाबाद जो वर्तमान में कहाँ है, महाराष्ट्र तक है, तथा पूर्व में आलमगीरपुर जो वर्तमान उत्तर प्रदेश का हिस्सा है तक, और पश्चिम में सुतका गेंडोर जो पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत का हिस्सा है, ठीक है, तक त्रिभुजाकार आकृति में फैली हुई थी। यह सभ्यता सौराष्ट्र, राजस्थान, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश इत्यादि क्षेत्रों में भी विस्तृत थी। कुल मिलाकर देखिए, हम अगर देखें तो छत्तीसगढ़ की स्थिति यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ क्या है, छत्तीसगढ़ है, और इसका विस्तार छत्तीसगढ़ में नहीं था। मेन चीज आपको समझना क्या है, आद्य ऐतिहासिक काल में आपका जो सिंधु घाटी सभ्यता है या हड़प्पा सभ्यता है उसका विस्तार जो था सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियों वाले क्षेत्र में था, अर्थात उत्तर पश्चिम भारत में था, ठीक है। और छत्तीसगढ़ जो है वो मध्य भारत का हिस्सा है, याद रखिएगा किसका हिस्सा है, मध्य भारत का। तो मध्य भारत में आपका सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार नहीं था, यहाँ छत्तीसगढ़ में ये फैला नहीं था। क्लियर है? आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे है मांडा, यहाँ है आलमगीरपुर, यहाँ है दैमाबाद और यहाँ है सुतका गेंडोर। इस प्रकार से आपका फैला हुआ था ये, ठीक है। छत्तीसगढ़ कहाँ है, तो छत्तीसगढ़ हमारा इस जगह पर है, ये वाला छत्तीसगढ़ है और इधर फैला हुआ है, याद रखिएगा इस साइड आपका क्या था, फैला हुआ था। जिस चक्कर में क्या होता है, इधर आप देखेंगे तो ये फैला हुआ क्षेत्र है और इसके कारण हम हमको पता चलता है कि आद्य ऐतिहासिक काल के कोई भी साक्ष्य छत्तीसगढ़ में प्राप्त नहीं हुए हैं, क्योंकि यहाँ कुछ फैला ही नहीं था, ठीक है। आप इधर देखेंगे तो ये वाला एरिया था किसका, आद्य ऐतिहासिक काल का या सिंधु घाटी सभ्यता, और ये हमारा छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ से कोई भी साक्ष्य नहीं मिलेंगे आद्य ऐतिहासिक काल के। क्लियर है? देखिए आद्य ऐतिहासिक के बाद हम लोग आप जानते हैं ऐतिहासिक काल, ठीक है। ऐतिहासिक काल क्या होता है, ऐसा काल जिसमें आपको लिपि भी मिलती है, अर्थात लिखा हुआ मिलेगा और वो लिपि पठनीय है, पढ़ने योग्य है, तो वो सारे काल क्या कहलाएंगे, वो सारी घटनाएं जो होंगी वो ऐतिहासिक काल की घटनाएं कहलाएंगी। ऐतिहासिक काल को बेसिकली तीन भागों में बांटा गया है। एक है आपका क्या, प्राचीन इतिहास, दूसरा है मध्यकालीन इतिहास और तीसरा है आधुनिक इतिहास। इन तीनों को समझने का प्रयास करते हैं। याद रखिएगा जो ऐतिहासिक काल है ये कहाँ से स्टार्ट होता है अगर पूछा जाए तो आपका 1500 ईसा पूर्व से स्टार्ट होता है। 1500 बीसी से ऐतिहासिक काल स्टार्ट होगा और आधुनिक काल के अंतिम चरण तक चलेगा, मतलब हम लोग आजादी तक देखते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस। वैसे तो ऐतिहासिक काल अभी तक का आप ले सकते हैं 2023-24 में, ठीक है। ये भी इतिहास ही है, जो पिछली घटनाएं हैं, महत्वपूर्ण घटनाएं होंगी वो इतिहास का हिस्सा होंगी, ठीक है। तो ऐतिहासिक काल को हम लोग कब से कब तक पढ़ेंगे, अगर स्टडी पर्पज से देखें तो 1500 बीसी से लेके एक उन्नीस सौ सैंतालीस एडी तक पढ़ेंगे, ठीक है। 1500 ईसा पूर्व से लेकर का कितना तक, एक उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक। क्लियर है? चलिए प्राचीन इतिहास की अगर हम लोग बात करें तो प्राचीन इतिहास में सबसे पहला जो पढ़ना है हमको वो है वैदिक काल। वैदिक काल क्या होता है, देखिए बेसिक समझें तो वैदिक काल वह काल होगा जिस काल में वेदों की रचना हुई, इसके कारण इसको क्या कहा जाता है, वैदिक काल कहा जाता है। क्लियर है? इसका जो ईयर है वो कितना है, 1500 ईसा पूर्व से लेके 600 ईसा पूर्व। याद रखिएगा जब हम लोग ईसा पूर्व में जाते हैं तो हमेशा सन घटते जाते हैं। इसके बाद आएगा मान के चलते हैं 500 ईसा पूर्व, इसके बाद 400 ईसा पूर्व, फिर उसके बाद 300 ईसा पूर्व, ऐसे करके ये समय बढ़ेगा, ठीक है। तो ईसा पूर्व में कंफ्यूज नहीं होना है, क्लियर है। देखिए जो वैदिक काल है इसका समय कितना है, 1500 ईसा पूर्व से लेके 600 ईसा पूर्व, ठीक है। तो 15 से पहले कहाँ आएगा, 1500 से 1000 आएगा, यहाँ 500 साल हो गया, ठीक है। 1000 से कितना जाएगा, 600, तो यहाँ कितना साल हो गया, 400 साल। कुल मिलाकर वैदिक काल जो था वो 900 वर्ष का था। याद रखिएगा कितने वर्ष का, 900 वर्ष, ठीक है। वैदिक काल से तात्पर्य भारत में आर्यों द्वारा प्रारंभ, प्रारंभ, प्रारंभिक की गई सभ्यता से है, जो Sindhu Ghati Sabhayta की समाप्ति के बाद शुरू हुई। याद रखिएगा जो Sindhu Ghati Sabhayta है उसका अंत होता है 1750 ईसा पूर्व में। 1750 में हम लोग अभी प्रीवियस स्लाइड में देखे हैं वो चीज, 1750 ईस्वी में इसका क्या हो जाता है, ईसा पूर्व में इसका अंत हो जाता है। और 1750 से लेके 1500 के बीच का जो है वो अंधकारमय काल है, अंधकार का काल है। इसकी कोई भी जानकारी या कोई भी साक्ष्य नहीं प्राप्त होता, ठीक है। याद रखिएगा 1750 से लेके 1500 ईसा पूर्व तक के बीच का कोई भी साक्ष्य अपने को प्राप्त नहीं होता, कोई जानकारी नहीं प्राप्त होती। तो वैदिक काल क्या होगा, भारत में आर्यों द्वारा प्रारंभ की गई जो सभ्यता है वही क्या कहलाता है, जो Sindhu Ghati Sabhayta के बाद प्रारंभ हुआ वही काल कहलाता है वैदिक काल। इसको वैदिक काल बोलने का रीजन क्या है, तो इसी काल में वेदों की रचना की गई, इसलिए इसको क्या कहा, कह दिया जाता है, वैदिक काल कहा जाता है। आर्य प्रजाति जो कि वास्तव में एक भाषाई समूह है, भारत में बाहर से आई हुई मानी जाती है, ठीक है। हालाँकि यह सुनिश्चित तौर पर, निश्चित तौर पर नहीं कहा जा सकता कि आर्य भारत से बाहर से आए थे या भारत के मूल निवासी थे, या यदि आए भी तो दुनिया के किस क्षेत्र से आए। इस विषय में इतिहासकारों में क्या है, मतभेद है। बहुत सारे अलग-अलग तथ्य मिलते हैं। इसको इंडियन हिस्ट्री का हिस्सा है, उसमें हम लोग अच्छे से इसको और कवर करेंगे, ठीक है। वैदिक सभ्यता का अध्ययन इसे दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। वैदिक सभ्यता को कितने भागों में, दो भागों में। पहला होता है क्या, पूर्व वैदिक काल, ठीक है। पूर्व वैदिक अर्थात देखिए आपको एक चीज मैं यहां क्लियर कर दूं, एक होता है पूर्व और एक होता है उत्तर। पूर्व मतलब होता है पहले और उत्तर मतलब बाद में, ये चीज क्लियर रहना चाहिए। उत्तर मतलब बाद में। जैसे गुप्त काल, गुप्त काल में गुप्त काल के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन उत्तर गुप्त काल या गुप्तोत्तर काल जैसे इतिहास में आप पढ़ते हैं तो गुप्त काल के बाद का जो काल रहेगा उसको उत्तर जोड़ दिया जाता है। तो पूर्व वैदिक बोलने से क्या होगा, जो पहले वाले वैदिक काल हैं, और उत्तर वैदिक मतलब बाद के वैदिक काल, ठीक है। ये चीज क्लियर है। पूर्व मतलब पहले और उत्तर मतलब बाद में। तो देखिए पहला होता है आपका पूर्व वैदिक काल, मतलब पहले वाला वैदिक काल, इसे ऋग्वैदिक काल भी कहते हैं। ऋग्वैदिक काल कहने का रीजन क्या है, क्योंकि इसी काल में ऋग्वेद की रचना हुई थी, इस कारण इस काल को ऋग्वेद काल कहा जाता है।
इसकी तिथि का निर्धारण साधारण तौर पर 1500 से लेके 1000 ईसा पूर्व माना जाता है, जो मैं यहाँ आपको एग्जांपल दिया हूँ। 1500 से लेके 1000 तक क्या है, ये ऋग्वैदिक काल है, ठीक है। ऋग्वैदिक काल कब से कब तक? 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक। क्लियर है। दूसरा आता है उत्तर वैदिक काल। उत्तर वैदिक काल बाद वाला रहेगा, उत्तर मतलब हमेशा बाद होता है, ठीक है। इसे, इसमें तीन अन्य वेदों की रचना हुई है, जैसे आपके कौन से, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ठीक है। और इसकी तिथि का निर्धारण कब से कब तक किया जाता है? तो 1000 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व तक किया जाता है, जो ये वाला आंकड़ा है, ठीक है। 1000 से लेकर कितना तक? 600 तक। ये वाला काल क्या कहलाता है? उत्तर वैदिक काल कहलाता है, उत्तर वैदिक। क्लियर है। तो ऋग्वैदिक काल कब से कब तक होगा? 1500 ईसा पूर्व से लेके 1000 ईसा पूर्व। और वैदिक काल कब होगा? तो सॉरी, उत्तर वैदिक काल कब होगा? 1000 से लेके 600 ईसा पूर्व तक। क्लियर है। अब देखिए, इसको याद करने का एक सिंपल सा तरीका भी बता दे रहा हूं आपको। अगर कंफ्यूजन होता है कि कौन सा वेद पहले आया, तो एक सिंपल सा कोड है, अंग्रेजी में मैं लिख देता हूं, ठीक है, ताकि आपको समझ आए। रिया शाम को आम खाती है। आपको एक कोड बताया मैं, रिया शाम को क्या खाती है? आम खाती है। यहां वर्ड पकड़िएगा, री या सा आ, ठीक है। री से याद रखिएगा, मैं कलर चेंज कर लेता हूं पेन का। आ, री से याद रखिएगा, री से होगा क्या? ऋग्वेद, ठीक है। य से क्या होगा? यजुर्वेद। सा से सामवेद, अ से अथर्ववेद। यही क्रम है, याद रखिएगा। तो पहले आपका जो काल था, सबसे पहले वाला काल कौन सा है? पूर्व वैदिक काल, या फिर आप उसको बोल सकते हैं क्या, पूर्व वैदिक काल, या हम लोग जिसको बोलते हैं ऋग्वैदिक काल, क्योंकि इस काल में ही ऋग्वेद की रचना हुई है। इसके बाद अगला जो क्रम देखेंगे तो क्या है? सामवेद, यजुर्वेद। तो पहले आता है यजुर्वेद, याद रखिएगा। ऋग्वेद के बाद कौन सा वेद बना? पहला वेद है ऋग्वेद, दूसरा है यजुर्वेद, तीसरा बना सामवेद और चौथा बनता है आपका अथर्ववेद। सबसे अंतिम वेद जो है, अगर आपको त्रिवेद की बात की जाए, त्रिवेद कौन कौन से है, तो याद रखिएगा अथर्ववेद छूट जाता है वहां पे, ठीक है, त्रयोवेदी जिसको कहा जाता है। तो तीन वेद कौन कौन से है? ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। अथर्ववेद उसमें छूट जाता है। क्लियर है। वैदिक काल को देखिए हम लोग जो डिफाइन किए हैं दो भागों में बांटे हैं। एक है आपका क्या, ऋग्वैदिक काल, दूसरा है उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल का समय कब है? तो 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व, और उत्तर वैदिक काल का 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व। चलिए अब एक एक को समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ऋग्वैदिक काल की। देखिए ऋग्वैदिक काल है, इस काल में बेसिकली क्या हुआ, आर्यों का आगमन हुआ, ठीक है। आर्य बाहर से आए थे, तो इस काल के जो निर्माता हैं, इस ऋग्वैदिक काल के निर्माता कौन होंगे? आर्य होंगे। इसमें अलग अलग मत मिलता है कि जो आर्य हैं वो कहाँ से थे, या कहाँ से आए थे, इस पर मान्यताएं चेंज होती रहती हैं, लेकिन मेन इस काल के निर्माता कौन थे? आर्य थे। इस काल में प्रथम वेद ऋग्वेद की रचना हुई, इस कारण ही इस काल को जो वैदिक काल का पूर्व वाला वैदिक है, पूर्व वैदिक काल को ही क्या कहा जाता है? ऋग वैदिक काल कहा जाता है, क्योंकि इस काल में ऋग्वेद की रचना हुई। ठीक है, जिसका विस्तार किस पर था? जो ऋग्वैदिक काल है इसका विस्तार सप्त सैंधव प्रदेश तक ही सीमित था। सप्त सैंधव प्रदेश क्या होता है मैं आगे बताऊंगा वो चीज, ये चीज ध्यान रखिएगा। इसका विस्तार कहां तक था? सप्त सैंधव प्रदेश। सिंधु और उसकी जो सहायक नदियां होती हैं जहां से वो बहती हैं उस प्रदेश को कहा जाता है सप्त सैंधव प्रदेश। ठीक है, अगर हम लोग यहां देखें तो ये वाला जो एरिया है इसमें सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियां बहती हैं, तो ये जो क्षेत्र है ये क्या कहलाता है? सप्त सैंधव प्रदेश कहलाता है। क्लियर है। इस काल में आर्यों का विस्तार मध्य भारत एवं दक्षिण भारत में नहीं हुआ, ये चीज ध्यान रखिएगा। ये है मध्य भारत और इस मध्य भारत में यहाँ पे है छत्तीसगढ़, तो छत्तीसगढ़ तक आर्य नहीं आए थे, यहाँ तक ही सिमट गए थे। ठीक है, हम लोग देखें तो छत्तीसगढ़ कौन सा है? ये वाला छत्तीसगढ़ है और आपका जो ऋग्वैदिक काल है वो यहाँ तक चल रहा है। ठीक है, तो आर्य इधर नहीं आ पाए थे। ठीक, इस कारण ऋग्वैदिक काल के वैदिक ग्रंथों में छत्तीसगढ़ से संबंधित किसी भी प्रकार का प्रामाणिक साक्ष्य नहीं मिलता है, क्योंकि वो आए ही नहीं थे, छत्तीसगढ़ से अवेयर ही नहीं थे या मध्य भारत से अवेयर नहीं थे। ठीक है, इसलिए इसका कोई भी प्रामाणिक साक्ष्य अपने को प्राप्त नहीं होता। बात करें अगर इसके सप्तसैंधव प्रदेश की, सप्तसैंधव प्रदेश कौन कौन सा होता है उसको, तो ये वाला जो क्षेत्र था ये आपके वैदिक काल में ऋग्वैदिक काल का क्षेत्र था। इसमें आप अगर समझें तो प्राचीन भारत में सात प्रमुख नदियों का सामूहिक रूप से क्या कहते थे? सप्त सिंधु कहा जाता था। और इन नदियों के क्षेत्र को क्या बोलते थे? सप्त सैंधव प्रदेश के नाम से जाना जाता था। ये सात महत्वपूर्ण जो नदियां थी वो कौन कौन सी थी? तो सिंधु और उसकी सहायक नदियां, ठीक है, सिंधु के अलावा सरस्वती, झेलम, चिनाब, रावी, सतलज, व्यास, ये सारी नदियां। याद रखिएगा झेलम को उस समय वितस्ता कहा जाता था, चिनाब का नाम अक्षिणी, ठीक है, रावी का नाम परुष्णी, सतलज का नाम सतुद्री और सतुद्रु और व्यास का नाम विपाशा था। इसके अलावा सरस्वती को कहीं कहीं घग्गर के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार से ये सात नदियां थी और ये जो सात नदियां जहां से प्रवाहित होती थी उस क्षेत्र को क्या कहा जाता था? सप्त सैंधव प्रदेश कहा जाता था। और ये सप्त सैंधव प्रदेश कौन से हैं? तो ये वाले एरिया के अंतर्गत ही आते थे। ठीक है, तो यहीं पे आपको ऋग्वैदिक काल के आर्य मिलेंगे। क्लियर है। ऋग्वैदिक काल के बाद हम लोग चलते हैं, अगला जो हमारा है कौन सा है? उत्तर वैदिक काल। उत्तर वैदिक काल का सन अगर हम लोग समझें तो ये क्या है? एक हजार ईसा पूर्व से लेके छह सौ ईसा पूर्व के बीच में। क्लियर है। इसमें याद रखिएगा उत्तर वैदिक काल में आपके तीन जो वेद हैं उनकी रचना हुई है, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद की। क्लियर है। इसमें याद रखिएगा इस काल में आर्यों का विस्तार जो है वो मध्य भारत और दक्षिण भारत में भी हो चुका था। उत्तर वैदिक काल में आर्यों का विस्तार हो चुका है, याद रखिएगा। और जैसे ही मध्य भारत में विस्तार होगा, छत्तीसगढ़ मध्य भारत का हिस्सा है, ठीक है, इसलिए यहाँ इसके साक्ष्य मिलने प्रारंभ हो जाते हैं।
शतपथ ब्राह्मण और एक आपको कौशिक की दो ब्राह्मण ग्रंथ मिलेंगे। जैसे शतपथ ब्राह्मण में नर्मदा नदी का उल्लेख है, जिसमें नर्मदा नदी को क्या कहा गया है, रेवा नदी के नाम से उसका उल्लेख प्राप्त होता है। इसके अलावा एक ब्राह्मण ग्रंथ है कौशिक की, ठीक है। कौशिक की ब्राह्मण ग्रंथ में विंध्याचल पर्वत का वर्णन मिलता है। विंध्याचल पर्वत मध्य प्रदेश में, मध्य भारत का हिस्सा है, ठीक है। तो इससे यह पता चलता है कि जो आर्य हैं वो वैदिक काल में, उत्तर वैदिक काल में, खासकर उत्तर वैदिक काल में वो मध्य भारत और दक्षिण भारत में पहुंच चुके थे, ठीक है। तभी तो उनको यहाँ की जो नदियां हैं, यहाँ के पर्वत हैं, उनका नाम पता है, ठीक है। एक पाणिनि जी हैं, उनके एक, उनकी एक पुस्तक है जिसका नाम है अष्टाध्यायी, उसमें पहली बार कोसल और दक्षिण कोसल का उल्लेख प्राप्त होता है। तो यहां से हमको पता चलता है छत्तीसगढ़ का नाम उस समय कोसल या दक्षिण कोसल कहा जाता रहा होगा, ठीक है। ये किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, पाणिनि के अष्टाध्यायी के। तो यहां से हमको छत्तीसगढ़ के नाम का उल्लेख पता चलता है। क्लियर है। अगर हम लोग बात करें उत्तर वैदिक काल में विस्तार की, तो देखिए अब ध्यान से देखेंगे तो ये वाला जो क्षेत्र है यहाँ पूरा आपके क्या है, आर्यों का विस्तार हो चुका है और छत्तीसगढ़ ये इस वाले क्षेत्र में आता था। क्लियर है। इसके कारण हम लोग बोल सकते हैं कि जो उत्तर वैदिक काल है यहाँ छत्तीसगढ़ के आपको क्या मिलेंगे, जो उत्तर वैदिक काल के साक्ष्य छत्तीसगढ़ में भी प्राप्त होते हैं। क्लियर है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने जाना वैदिक काल में ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल का ईयर याद रखिएगा 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व, उत्तर वैदिक काल 1000 से लेकर 600 ईसा पूर्व, ठीक है। इसमें आर्य याद रखिएगा ऋग्वैदिक काल में ऋग्वेद की रचना हुई और बाकी जो तीन वेद हैं उनकी रचना उत्तर वैदिक काल में हुई है, ठीक। एक चीज इसमें ध्यान देने वाली बात है कि आपका इससे पहले वैदिक काल से पहले जो हम लोग आद्य इतिहास पढ़े, ठीक है, प्रागैतिहासिक के बाद क्या पढ़े, आद्य ऐतिहासिक काल। तो आद्य ऐतिहासिक काल में याद रखिएगा इस समय के जो समाज थी वो प्रथम नगर था, आपको याद होगा प्रथम नगरीय सभ्यता, नगर में बसा करते थे। लेकिन जैसे ही वैदिक काल आएगा, खासकर ऋग्वैदिक काल, तो यहाँ जो आर्य आएंगे वो आपके क्या रहेंगे, कबीले में निवास करेंगे, कबीलाई रहेंगे। और इनका मुख्य कार्य क्या रहेगा, तो पशुपालन रहेगा। याद रखिएगा ऋग्वैदिक काल में मुख्य कार्य क्या रहेगा, पशुपालन। और पशु में भी कौन सी पशु, तो गाय, गाय का पालन करते थे, गायों के लिए युद्ध भी लड़ा गया है, ठीक है। इसके बाद बाद में ये उत्तर वैदिक काल में पहुंचेंगे तब इनका मुख्य कार्य कृषि हो जाएगा और गाय पशुपालन जो है वो गौण कार्य में आ जाएगा। क्लियर है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा। आर्य जो ये वर्ड आप ध्यान देंगे तो ये आर्य वर्ड आपको उसमें भी दिखेगा रामायण महाभारत में। जैसे मान ली जाए महाभारत की एक घटना का मैं उल्लेख करूंगा जिसमें द्रौपदी जो रहती हैं, द्रौपदी जी, ठीक है, ये अपने पति को जैसे अर्जुन को है तो इनको बोलेंगे हे आर्यपुत्र, इस टाइप का संबोधन होता था, ठीक है। तो वो संबोधन भी था, उनका कास्ट भी था, जैसा भी आप बोलें, ठीक है। तो वैदिक काल को एक और आप सभ्यता का नाम दे सकते हैं, आर्य सभ्यता या आर्यन कल्चर, ठीक है, आर्यन सभ्यता।
वैदिक सभ्यता ही क्या है? आर्यन सभ्यता है। वैदिक काल में वेदों की रचना हुई, इसको वेदों की रचना के आधार पर दो भागों में बांटा गया, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। जो पहले का वैदिक काल था उसे ऋग्वैदिक काल कहा गया और बाद के काल को उत्तर वैदिक काल कहा गया। आशा ये सारी चीजें समझ आ गई होंगी। देखिए हम लोगों ने क्या क्या जाना, तो आज के इस सेशन में हम लोगों ने जाना आद्य ऐतिहासिक काल के बारे में, जिसमें हम लोगों ने जाना Sindhu Ghati Sabhayta या फिर जिसको कहा जाता है हड़प्पा सभ्यता या फिर ताम्रकांस्य युगीन सभ्यता या जिसको और एक नाम से जाना जाता है प्रथम नगरीय सभ्यता। ठीक है, उसके बाद हम लोगों ने जाना ऐतिहासिक काल में प्राचीन इतिहास का। प्राचीन इतिहास में बेसिकली हम लोगों ने समझा किसको, वैदिक काल को। याद रखिएगा वैदिक काल दो प्रकार के होते हैं, एक है ऋग्वैदिक काल जिसको पूर्व वैदिक काल भी कहा जाता है, जिसका अगर हम लोग देखें तो वो कितना है 1500 ईसा पूर्व से लेके 1500 बीसी से लेके 1000 बीसी, ठीक है। और उसके बाद आता है उत्तर वैदिक काल जो 1000 बीसी से लेके कितना तक है आपके 600 बीसी तक, ठीक है। इस प्रकार से हम लोगों ने आज के इस क्लास में अध्ययन किया। अगले सेशन में हम लोग जानेंगे रामायण काल के बारे में और साथ ही राम वनगमन पथ का जो लेटेस्ट डेटा है उसको भी समझने का प्रयास करेंगे। यहां तक वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज लाइक करें, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें। और देखिए आपका लाइक जो है वो मुझे मोटिवेट करता है, तो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के बाद प्लीज लाइक करें। Thank you, मिलते हैं अगले सेशन में। हमारा जो अगला पार्ट होगा वो पार्ट थ्री में रामायण काल के बारे में अध्ययन करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।